हाथ और फ्रेंड्स यह हमारी तीसरी वेडियो है जिसमें हम आपको बताएंगे रेक्टेंगुलर कॉलम का बीबियस कैसे बनाना है ठीक है वो भी फोर लिगे इसमें यह ओगा फोर लेग ठीक है इसमें क्या है इसका डिटेल यह इसका मेन बार जो है ट्वेट नंबर से कि लिए कवार फोटीफाइव में इस तील आपस जो है एट एम्यों जोन वन और जोनी दोनों में जोन्वन का इस पेसिंग और जों टू का धाईस दॉसेंटर टू center ठीड़ है अब हमें निकालना क्या है देख लिजे हमने यहां से लेके यहां तक distance जो है x दैस ले लिए ठीक हैं और यह बीच की distance है उससे ले directamente ठीक है 800 theo our Club सबसे पहले हम क्या करेंगे लिए एक्स है ठीक है और सब्सक्राइब कालम है सबसे पहले हम काम क्या गरेंगे कॉलम मेन बार सेंटर सेंटर डिस्टेंस निकालेंगे ठीक है यह मेन बार जो है इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस और इसके सेंटर से सेंटर निकालते हैं उसके देखिया एक अलग्स स्केज बना के दिखा दिया हैmontens into में में से लेकर इस लाश्ट और लेकर इस लाश्ट को तर निकाला है जिसका नाम दो यह ठीक है मतलब इस बारस से लेकर में सैंटार का भी पहले निकाला है तो उसे करते हैं Two clear cover इस साइट से यह denon estaban हमने माइनस कर दिया कले का ऐसके बाद माइनस Two Strips इसमें दो इस rash भी आ रिया आँडर में इसको भी माइनस कर दिया इस सैट पर इस सेट हाफ हाफ इसलिए बोल ले हैं क्योंकि हमको तो इसके लाश्ट इंड पर जाना नहीं अभी तो हमने यहां तक आया है इतना माइनस करने के बाद इस से भी हाफ माइनस करना होगा और इस से भी हाफ तो वही काम हमने किया है जब हाफ हम माइनस किया तो माय हमारा संटर वार fossils माहीं पहले का तो कितना खाना एक दो तीन है ठीक है को तीन से डिवाइट कर देंगे तो 69 डिवाइट थी जब किया हमने तो 220 से में पहर गिए अब 220 से में आने के बाद हम को क्या करना है एक इस इन तीन सरी बाहिए नहीं है और यह कि इन तीन सरिया में तो पहले हम कि एक कि बात करते हैं तो इसका 223 आया तो इसका किना आएगा तो दोनों आउटर के सेंत्र से आउटर पर पेपुँचना आएंगे अबी कम सेंत्र पर पहुंचने के लिए साड़े-बारह इमाइं में इदर से प्लस करेंगे तो दो इस्टिरफ हमें प्लस करना पड़ेगा इस साइट से भी और इस साइट से भी ठीक है तो हमने प्लस कर दिया 16 मैं तो आ गया 467 मैं अब जब हमारा एकिस्टीरफ 468 अ गया तो हम यह पता है कि या पताई नहीं फोर लिगेड़ इसको क्यों बोलते हैं वो जान लीजेए चितने ये लेग होते हैं उतने को फोर लेड़ बोलते हैं अगर ये तीन होता तो थ्री लेड़ केवल एक इस्ट्रीफ होती तो two-legged होता अगर इसमें दो steps लगी है और चार leg दिख रहा है तो यह four-legged है ठीक है चलिए अब हमें निकालना है depth यह depth का distance निकालना है तो उसके लिए क्या है 800-2 clear cover दोनों साइट से clear cover हमने कर लिया minus 2 half of step यह two steps लगेगी उसको minus किया तो हमारा देप तो जो आगया 702 तो हमारी अब इस रिंग जो बनेगी वो बनेगी 702 by 437 की ठीक है 702 by 487 की बनेगी दो रिंग बनेगी दोनों सेम यही साइज की बनेगी तो cutting length हम निकालते हैं two bracket में a प्लस b a है 700 b a 487 लिग दिया हमने plus 2 number of hook 2 hook है ठीक है अब यहीं एक ही का निकाल ले है एक इस्टीरप्स का स्टीरप्स 1 का भी निकाल ले हम कि स्टीरप्स 1 का ठीक है और यह वाला स्टीरप्स 2 है तो जो 1 का आएगा वोई सिएम 2 का आएगा ठीक है अब क्या हुआ टू नंबर आप हो गया माइनस थ्री नंबर आप 90 डिग्री बेंड अब यह देखिए बेंड जो है यहां सीधा आया 90 डिग्री हुआ यहां से सीधा आया 90 डिग्री हुआ यहां से सीधा आया 90 डिग्री हुआ तीन तो 90 डिग्री हुआ लेकिन यह जो दो है य इसलिए हमने लिखा थ्री नंबर आप 90 डिग्री बेंड ठीक है फिर माइनस टू नंबर आप 135 डिग्री बेंड सबका कैल्कुलेशन करने के बाद मेरा कटिंग नहीं था या तू टू थाउजेंट 490 mm अब वेट हम निकाल लेते हैं इस ती दसका जोन वन में 50 नंबर सा रहा है क्योंकि डबल डबल आ रहा है आता तो परचीस लेकिन आ रहा है डबल लेंगे कि यह एक यह तो हो गया 50 नंबर तो और जोन टू में 5 नंबर तो 50 प्लस 55 इंटू 2.49 हमने करके टोटल लेंथ निकाला उसमें मल्टिप्लाइ कर दिया 0.395 का ठीक है तो हमारा वेट आ गया अभी हमें एकसल सीट में आपको दिखा दें कि कई से आया ठीक है फिर वर्टिकल हाइट सेम वही है 705 इसलिए आया कि 25 इंटू 45 दी इसका LD है तो LD इसमें लगवग 1125 जाएगा तो 1125 में से 400 भी सूपर ले लिया और बाकी सब L दे दिया हमने 705 का तो ऐसे यह निकला ठीक है इसका कटिंग लेंथ क्या है 3.3 प्लस 0.42 इसको एड़ किया फिर नीचे वाला 0.705 एड़ किया और माइनस वन बेंड कर दिया क्योंकि इसमें एक बेंड है 90 दिग्री का तो हमारा गया इसका कटिंग लेंथ 4.375 मीटर ठीक है इसका वेट आया 135 केजी अब एकसल सीट में हम आपको दिखा देते हैं कि यह कैसे हुआ ठीक है